देश की गरिमा, देश का मान, देश पर इतनारे का अगमान हम सब का बना रहे, देश में लोग तंत्र का सम्मान रहे, सभी इस पर इतराते रहे, यही जन तंत्र का सबसे बड़ा मंत्र है। सियासत में आज हम बात करेंगे जलास्थान में लोग तंत्र के लिए जलाए जा रहे, दिये की, हलाकि विभेद भी साथी ही है, इस पर इतराने के लिए जो दिये जलाए जा रहे हैं और उससे जो अवधाना रखी जा रही है, उसकी सबसे बड़ी बात यही है कि लोग तंत् उने घर में भूख से कोई परिशान नो हो और उनके घर में कम से कम जिंदगी का दिया जलता रहे इसके लिए विद्दिल्ली पहुंचे हैं। नमस्कार आपके साथ मैं हूँ भूपेंदर दूबे। सभी मतदान के इंद्रों पर दिया जला रही है। लिखा ही गया है और इसको अगर अमल में रखा जाए तो संभावता लोकतंतर की मूल नीब पड़ी रहे कि जलाओ दिये पर रहे ध्यान इतना। अधेरा धरा पर कहीं रहन जाए। स्रिजन है अधूरा कहीं भी शुभर में किसी भी द्वार पर है कहीं भी उदासी। मनुस्ता नहीं पूंड तब तक बनेगी कि जब तक लहू के लिए भूमी प्यासी। अधेरा भय का भूख का भरस्टाचार का त्रिशणा का घ्रडा का। राजस्तान फतह को लेकर कि जिस दिये को जलाने की बात आज भाजपा कर रही है। अगर उस अधेरे को दूर करने की बात आती है जिसमें भय भूख भरस्टाचार तमाम चीजें दूर होती हैं तो निश्चित तोर पर विकास का एक बड़ा मजमून खड़ा होगा और अगर ये चीजें सिर्फ सियासत की होती हैं तो फिर जनता को चुंदा है कि आगे क्या करने कि आगे कि आगे को मौन खड़ा होती है तो भाजपा सभी बिधान सभा छेत्रों के मतदान केंद्रों पर दिया जला रही है लोकतंत्र जगमगाता रहे मजमून में तो यही है बात अब हमिसाह की राजस्थान के बिधान सभा चुनाव में भाजपाद धेक्षमिसाह प्रदेश में चुनावी दोरे पर हैं साह ने मसूदा और सुजान गढ़ में चुनावी सभा को संभोधित किया उन्होंने कहाई 11 दिसंबर के बाद कॉंग्रेस को दुर्बीन लेकर ढूंड़ना मुस्किल होगा गांधी नहरू परिवार अब प्राइबेट फर्म बना चुके हैं साह ने कहा कि कॉंग्रेस ने 70 साल तक राज किया लेकिं आम आदमी गरीब और किसानों के लिए कुछ नहीं किया गया कॉंग्रेस पार्टी ने 70 साल तक अंबेदकर का इस्तेमाल किया लेकिन सम्मान उन्होंने उनका कभी नहीं किया राजिस्थान के लोक तंतर के महापर्व में आहूती देने का दिन लगातार नजदीक आता जा रहा है अब केवल साथ दिन बचे हुए हैं और भाजपा ने परचार की महीम को तेज कर दिया है बीजेपी के राश्ट्री महामंत्री मुरली धर्राव ने बताया कि बीजेपी की चुनाव परचार के अंतिन दिनों में अधिक से अधिक फोकस परचार पर है दो प्रकार से आगे बढ़ने का निर्ने लिया गया है पार्टी के सिर्ष नेताओं के साथ प्रधानमंत्री और रास्टी अध्यक्ष सभाओं को संबोधित करेंगे मुरिधर राओ ने कहा कि कॉंग्रेस ने बीजेपी के खिलाफ जो चुनावी कंपेयन चला रखा है उसको कॉंग्रेस भढ़काने के हिसाब से कर रही है जाती और धर्म के आधार पर राजनीत कर रही है बूशन स्टील किस प्रकार से स्कैलेट को खर्ज दिया और किस प्रकार से अशोगेल सरकार ने और जोगी के विकास ठीश क्षेत्र में होने वाला है उनको बता कर उस जमीनों को खरीदने का एक बहुत बड़ा स्कैंडल है कांग्रेस पार्टी सोनिया गांधी जी राहूल गांधी जी और रावर्ट वर्डरा जी सारे लोगों के ब्रश्टाचार के बातें अलग-अलग अब क्या इन्वेस्टिगेशन में है और कोर्स के सामने है और इसलिए कांग्रेस पार्टी इस बारे में राजस्तान में जवाब देना होगा कांग्रेस की हारने की और बाज़पा की जीतने की हमारे पूरा विश्वास है कि राजस्तान में भी ये सिलसिला जारी रहेगी और संपोर्ण मेजारिटी के साथ राजस्तान में बारतिय जनतापाटी जीतने जा रही है और कांग्रेस डिवाइड़ है और डिवीजिव है और डिफीटेड माइंडसेट के साथ है हम इस चुनाव में बूत स्थर से लेकर प्रदेश तर तक इस चुनावती को स्विकार करेंगे और कांग्रेस को हम लोगों के सामने उसको खुला सा करेंगे उनकी नीदियों पात कॉंग्रेस की कर लेते हैं कॉंग्रेस मुख्याले में कॉंग्रेस के राष्टी प्रवक्तार नदीफ सूर्जेवाला ने बताया कि बिजली खरीद पर कॉंग्रेस ने सरकार पर हमला बोला जैपूर में उन्होंने कहा कि इस سے बड़ा स्कैम कुछ हो नहीं सकता RTI के तहट मिले दस्तावेज का हवाला देते हुए सूर्जेवाला ने कहा कि कुल चार जिनमें से तीन अहम निज़ी कमपनियों से बिजली खरीद कर वसुंधा राज सरकार ने प्रदेश के सरकारी संपत्ती को 6,000 करोड का चूना लगाया है वसुंधा जी ने उनकी सरकार ने 41,966 करोड की बिजली खरीदी 42,000 करोड की बिजली खरीदी 5 साल कॉंग्रेस सरकार 6,526 करोड 5 साल भाजबपा सरकार 41,966 करोड 42,000 करोड और यह मैं नहीं कह रहा यह उनकी सरकार के आकड़े कह रहे वहां से तो 42,000 करोड की बिजली खरीदी वहां से तो रेट भी जादा दे दिया डबल तक दे दिया और सरकारी जो बिजली प्लांट हैं जो राजस्तान की सरकार की मलकियत हैं जो पिछली कॉंग्रेस की सरकार ने लगाये थे आपने उनको दीरे-दीरे बंद कर दिया या उनको दीरे-दीरे इस प्रकार कर दिया कि वहाँ से पूरी बिजली पैदा ही ना हो केवल तीन प्राइवेट कंपनियों से इन में एक है राजस्तान वेस्ट पावर लिमिटेड जिसके मालिक हैं सजन जिंदल जी मोदी जी के लिए जो शायद नवाज शरीट जी से मिलकर भी आये थे दूसरी है जिनको आप सब जानते हैं मोदी जी के दूसरे मित्र अडानी पावर राजस्थान लिमिटेड और तीसरी है कोस्टल गुजराथ और इनसे इस परकार से वसुंद्रा जी ने ये चार्ट भी अबुप तो बिजली सियासत में आही गई 2014 में जब नरेंद्र मोदी चुनाओं में थे तो लगातार ये कहते थे कि कॉंग्रेस ने 70 सालों में देश को क्या दिया बिजली आई बिजली मिली बिजली को लेकर के जिस तरह की बातें उठी थी और सरकार जिस तरीके सपने आंकड़े को पेश की है उसमें कॉंग्रेस के घोशना पत्र में बिजली का मुद्दा शंभावता गायब हो गया था लेकिन फिर कॉंग्रेस ने इस मुद्दे को लाया है उसका आधार ये बनाया गया है कि बिजली मंत्राले ने अपने पत्र में ये जारी कर दिया है कि बिद्दूती करन का कारे पहले चरण में ही राजस्थान में पूरा कर लिया है और कोई घर ऐसा नहीं है जहां बिजली न पहुँचा दी गई हो देखिए एक खास रिपोर्ट 2018 के लिए हुए बिधान सभाद चुनाओं में बिजेपी ने बिजली के मुद्दे को कॉंग्रेश के घोशना पत्र से गायब करवा दिया 2014 में जब नरेंद्र मोदी चुनाओं में थे तो लगातार ये बात कहा करते थे कि आज भी बिजली गाओं तक नहीं पहुँची है तो यादों ने बिजली के मुद्दे को ले करके प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की एक मिमिकरी ही कर डाली थी केंद्री बिद्यूत एवम नभीनी करण मंत्राले ने जो आंकडे जारी किये हैं उसमें मध्यप्रदेश, त्रिपुरा, बिहार, जम्मू कश्मीर और मिजोरम के साथ सिक्किम, तेलंगाना और पस्चिम बंगाल में 100 फीसदी बिद्यूती करण का काम पूरा कर लिया गया इसके पहले 15 राज्यों में बिद्यूती करण का काम पूरा हो चुका है, 31 दिसंबर 2018 तक जिन राज्यों में बिद्यूती करण का कारे पूरा होगा उनमें महराश्क, उत्राखंड, हिमांचल, अरुणांचल प्रदेश और 36 गर्ण शामिल है बात राजस्थान की कर लें तो राजस्थान पहले ही चरण में 100 फी सिदी बिद्यूती करण से आच्छादित हो चुका है और यही वज़ा है कि कॉंग्रेश के घोशना पत्र में हर घर को बिजली देंगे जैसा कोई मुद्दा नहीं रहा बहराल आम जंता के लिए शुकून की बात यही है कि भाजपा सरकार ने जो आलेख जारी किया है उसमें जिन राज्यों के बिद्दूती करण के कारे पूरे हो चुके हैं उसमें राजस्थान पहले चरण में है तो एक बात तो साफ है कि मुद्दों की फेहरिस्त में कम से क बिद्दूती करण का मामला तो राजनीत के दाओं पेच और उठापटक के बीच कम से कम 2018 में सभी के घर तक पहुँच गया ये बड़ी उपलब भी कही जा सकती है अब आगे किस तरह की सियासत उरजा को लेके खड़ी होगी ये तो फिर सियासत दान की अपनी चाल में साम तो बिजली एक बार फिर से राजस्थान के चुनाओं में मुद्दा बनी है हलाकि इससे पहले बिजली को ले करके कॉंग्रेश ने अपने घोशना पत्र में बहुत सारी बाते नहीं कही थी लेकिन अब बिजली के खरीद में खर्च किये गए पैसे पर चर्चा जरूर खड़ी करने की कोशिश हुई है खर्च को लेकर के मुद्दा बताया जा रहा है बीजेपी अपने तरफ से उसका उत्तर भी दे देगी लेकिन सियासत में बिजली को लाने का काम तो एक बार फिर राजनायतिक दलो ने शुरू कर दिया सियासत में वक्त एक छोटे से ब्रे ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है राजस्तान विधान सभाच उनाओ की कवायत चल रही है प्रचार में जूटे दिल्ली के नेता प्रदेश की कमान सभाल रखे हैं लेकिन इस बीच राजस्तान से कई मिथक भी जूडे हुए हैं जिसमें राजस्तान विधान सभाच अध्यक्ष को लेकर ऐसा मिथक है कि कभी भी ये पूरे विधान सभाच के मिम्बरों के साथ नहीं बैठा है पेश है एक रिपोर्ट चुनावी किस्से और कहानियां अक्सर रोजशक होती है तो वहीं राजस्तान चुनावों से जुड़ी कई रोजशक बातें भी हैं जिनमें कई सीटों के रिजल्ट से जुड़ी बाते हूँ या फिर विधान सभाच ध्यक्ष को लेकर चल रही मिथक हो वर्ष 1993 के बाद राजस्तान में जो भी विधायक विधान सभाच ध्यक्ष बना उसके बाद हुए चुनाव में फिर से वो नेता चुन कर उसे विधान सभाच जाने का मौका नहीं मिला इसमें चाहे विधायक का टिकट कटा हो या फिर हार का मौक देखना पड़ा हो या फिर चुनाव ही नहीं लड़ा हो इस सिरीज में अगर सबसे पहले बात करें उस समय के विधान सभाच ध्यक्ष शान्तिलाल चपलोत की तो चपलोत 1998 में विधान सभाच चुनाव नहीं जीत पाए वर्ष 1998 में विधान सभाच ध्यक्ष परसराम मदेरिना बने लेकिन 2003 में चुनाव ही नहीं लड़ा इसी तरह इसके बाद सुमित्रा सिंग विधान सभाध ध्यक्ष बनी लेकिन इसके बाद वो चुनाव लड़ी लेकिन चुनाव हार गई 2008 में विधानसभा अध्यक्ष बने दीपेंदर सिंग जिनको 2013 के चुनाव में टिकट तो मिला लेकिन फिर से सयोग ऐसा बना कि वो विधानसभा तक नहीं पहुँच पाए फिलहाल विधानसभा अध्यक्ष कैलाश में एगवाल हैं भाजपा ने उन पर फिर से विश्वास जताया है लेकिन देखना होगा कि जो मिथक विधानसभा अध्यक्ष को लेकर चला आ रहा है वो इस बार तूटेगा या फिर मिथक ही बना रहेगा हाला कि ये आखडे कोई राजदीती में माईने नहीं रखते जनता की वोट से नेता चुनकर विधानसभा जाते हैं हाला कि ये जुरूर कहा जा सकता है कि इस तरह के मिथक को माना भी जाता है जिसके वज़ा से विधानसभा में हवन पूजन भी हो चुका है जन टीवी के लिए अनिल सेन की रिपोर्ट के आकणों की बात करें तो केंद्रे कृषि मंत्राले ने अपना बुलेटिन जारी करकी ये कहा है कि पैदावार लगबग 40 प्रतिशत तक बढ़ा है और भारत के जीडीपी में उसकी भूमी का काफी एहम हुई है लेकिन उसके बाद भी किसान नाराज है दिल्ली में अंगल मचा हुआ है उसका असर राजस्थान में सियासी मजमून के साथ तो अब दिखने लगा है किसान अपनी कमाई को लेकर दिल्ली में संसत भवन तक अपनी फरियाद लेकर के पहुँचे हैं वहीं सरकार की बात करें तो केंद्र सरकार के मंत्री ये बात बताने में 60 करोड से ज्यादा लोगों को रोजगार देने का काम केंद्र सरकार ने किया है 20 लाग किसानों को लाभानवित करने के लिए 6,000 करोड से ज्यादा आवंटन प्रधान मंत्री ने किसानों के लिए दिया है लेकिन उसके बाद भी किसान दिल्ली में अपनी कमाई को लेकर के रहली निकाले हुए हैं बड़ा सवाल यही है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अमिशा सरीखे तमाम नेता राजस्थान के चुनाओं में किसानों की कमाई की दुहाई दे रहे हैं ऐसे में किसान नाराज होकर के दिल्ली में दंगल क्यू मचा रखे हैं दो सवाल जो केंद्र सरकार बार बार ये कहती रही है कि किसानों की कमाई को दुगना करने का काम किया गया है केंद्री किसी मंतरी की बात कर लें तुन्होंने साफ तोर पर कहा कि 2010 से 2014 के बीच में जो पैदावार हुई है उससे 40 फीसदी जादा बृध्धी दर्ज की गई है और ये भारत क जीडीपी में एक बड़ी ग्रोथ कही जा सकती है सवाल फिर यहीं खड़ा हो रहा है कि जिन किसानों ने विकास पर विश्वास करते हुए खेती में अपना खून परशीना लगाया उन्हें कमाई मिली क्यूं नहीं अगर कमाई मिली तो फिर दिल्ली जाने की जरूरत का उत्तर बीजेपी को भारी पड़ रहा है राजस्थान के चुनाओं में किसानों के इस मुद्दे से बीजेपी बचेगी कैसे और कॉंग्रेस इसे भजाएगी कैसे ये तो दोनों सियासी दल समझें लेकिन एक बात तो साफ है चुनाओं नहोंने पर भी किशान पीसी ही रहे थे और चुनाओं के समय भी उन्हें पीशा ही जा रहा है किसी तरीके से गद्दी मिल जाए सियासत्दान सोच यही रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट जन टीवी जै जवान जै किसान जवराजनीती पक्की हो रही थी भारत अपने आपको मजबूत कर रहा था लोगतंत्र में पैठ बन रही थी तो यह नारा आया था कि किसान इतना पैदावार करें कि हर आदमी की थाली में भर पेट भोजन हो अब वो किसान जो पैदावार दे रहा है उसका पेट खाली रह जा रहा है संभौतर जो लोग जिम्मेदारी लिए बैठे हैं वो लोग इसकी जबाब देही से भाग रहे हैं मामला यही नहीं है सियासत में मुद्दे पकड़ाते हैं तो उसे भजाने की भी कोशिस खूब होती है उननीस सो नवासी में जब देश मे एक विभेत की सियासत बिंदेसुरी प्रसाद मंडल आयोक के बाद शुरू हुई तो उसके बाद के जो राजनेतिक बदलाव आये उसमें बीजेपी को मंदिर मुद्दा हाथ मिल गया तो सियासत में गड़बंधन ने नया सुरूप खड़ा कर लिया अब दोनों चीजें भटक रही हैं गड़बंधन को तोड़ करके अपनी सरकार बनाने की कवायद में भाजपा लगी है तो राम मंदिर के बूते ही सरकार को फिर से सियासत में खड़ा करने का भीकाम बीजेपी करना चाह रही है कॉंग्रेस मुद्दे पर तो चुप है कि मंदिर कहां होगा ले जनीत में बदलाव का बड़ा साल माना जाता है भाजपा के लिए 1989 उस तुरूप के पत्ते के साथ था जब राम मंदिर उसके हाथ लगा और कॉंग्रेस के बिखराव का बड़ा कारण था जब गड़बंधन की बुनियाद भारती लोगतंत्र में सरकार बनाने के लिए जर बूत पकड राम मंदिर के भरोसे दिखाई थी एक अक्टूबर 1988 को जनमोर्चा जनता पार्टी लोकतल कॉंग्रेस एम जनता दल में बिले की थी द्रमुक टीडीपी और एक दूसरे के बिरोध की बिचारधारा के टकराओ के बाद भी कम्युनिस्ट पार्टी आफ इंडि लागू होते ही बीजेपी ने अपना समर्थन वापस ले लिया और जनता दल की सरकार गिर गई 1989 के बाद से शुरू हुआ ये शफर 2014 में तब खत्म हुआ जब नरेंदर मोदी के विकास के रत पर सवार होकर भाजपा ने केंदर में पूंड बहुमत की सरकार बनाई राजस्थान के रण में 2018 की बाद करें तो कॉंग्रेस जहां अपने 1989 के बिरोधियों के साथ सरकार बनाने के लिए सीट साजह की है वहीं 1989 में जो लोग BJP के साथ थे उनसे किनारा कसते हुए BJP ने अकेले अपने भूते राजस्थान फतह की नीती बनाई है हलाकि एक चीज अभी भी प्रासंगिक है 1989 में राम मंदिर को लेकर अपने राजनीती का आगास करने वाली भाजपा 2018 में राम मंदिर को बनाने को लेकर के चुनावी सफर की शुरुवात की है 1989 से 2018 तक बदले लोगतंत्र के मिजाज में आज भी धर्म आधारिस सियासत खत्म नहीं हुई है यही वज़ा है कि कॉंग्रेस और BJP मंदिर मुद्दे पर तू-तू-मयमे करते ही दिख रहे हैं अब देखने वाली बात ये होगी कि 89 का ये सफर 2018 में मंदिर मुद्दे के साथ कितना आगे बढ़ता है और 2019 के लिए भाजपा की राह को आसान करता है या फिर राज्यों में हो रहे बिधान सभाचुनाओं में अगर मंदिर मुद्दा नहीं चला तो फिर 89 की चीजे तो तूटेंगी ही ब्यूरो रिपोर्ट जन टीवी चलिए आज की सियासत में इतना ही नमस्कार झाल झाल झाल